नमस्कार मैं हुआ जब अर्द्वाज और आप इसमें ग्राउंड मीडिया देख रहे हैं किसान अंदोलन से जुड़ी तमाम तस्वीर लगातार आप सभी के सामने लेकर क्याने लग रहे हैं वे टिक्री बॉर्डर के उपर इस वक्त हमारी टीम पर हुँचे और जो गासी र अंदोलन को लेकर के हम पूरे देश के किसानों से ये कहना चाहेंगे किसान अंदोलन पूरा योवन पर है सरकार के दुवारा हमारे किसान अंदोलन को समाप्त करने के भिन भिन तरह के परियास किये गए कभी अलगावाद के आतंकवाद के जाती के अधार पर बांटने का भी हर्याना पंजाब को आईस्वाइल के मुद्दे पर बाटने का प्रियास किया गया जो जो ये आंदोलन लंबा चलता गया सरकार पर त्यों त्यों बारी पड़ता गया और आज किसान आंदोलन को लेकर के भिन-भिन भ्रांतियां फलाई जा रही थी टिक्री बोर्डर के उपर आज हमारे महम से धानक समाज के सेंकड़ो किलोमेटर की पैदली आतरा करके जिनमें मातर सकती भी थी नोजवान चोटे बच्चे भी थे और समाज के अगणी व्यक्ति जो धानक समाज से थे जाए वो सरपंच हैं पूरो सरपंच हैं और हमारे चर्की जाजरी जिले स जो सांगवान बड़ी खाप है हमारी उस खाप के अंदर वो परवक्ता का रूप में भी जो धानक समाजगा व्यक्ति सामिल है वो सभी साथी यहां बड़ी संख्या में पहुंचे थे बिलकुल सभी सतारीक का क्या प्रोग्रामा जी हो सभी सतारीक को पूरे देश के अंदर स सबी प्रांतों के रेजेपाल के माध्यम से राष्ट्रपती को ग्यापन देंगे और साथ महीने हमारे पूरी होने जा रहे हैं इस बात को लेकर कि हमां हर्याना पंजाब की कठी राजदानी चंदीगड है सबी वर्गों के सबी समुदाएं के लोग इसमें पूर्ण रूप से सायोग करेंगे जिस तरह से भी आज तक की जितने भी सुक्त मोर्चा की तरफ से काल दी गई हैं वो हर्याना पंजाब के उत्र परदेश के सभी किसानों में राजस्थान के सो परतिशत काल पर पूरा उत्रे हैं मुझे आसा और उमीद है कि अब की बार भी पूरे हर्याणा प्रदेश का किसान किसान के अलावा जितने भी हमारे समूदाय सभी वरकtar को के लोग हैं सभी धर्मों के लोग हैं वह उससे भी दो कदम आगे बढ़कर करके जो राजीय पालकों को पन देने का काम है उसमें सभी व्रक समिल होंगे हम सभी किसानों से सभी व्रकों से यही डिपापिल करना चाह चाहएं अर याना के डिपिटी सीएम दूस-शॉच्ट शॉटला का Legs ब्यान आया है कि यह अंदोलन अब किसानों की मांग का अंदोलन नहीं रहा है अब ये एक राजनितिक आंदोलन हो चुका है। इस 6.5 मेने से पहले 6 अक्तूबर को हमने पूरे शुक्त मोर्चा की तरफ से जब तो शुक्त मोर्चा भी नहीं था हर्याना के 17 संग्ठनों की तरफ से उसके निवास का घिराव नहीं खुलबास गया। वो आज तक उसके निवास का घिरावी नहीं खुलवास किया, वो किसानों की क्या बात करेगा, हमने उसके मकान पर ये सी बात को ले करके गए थे, कि आपको कुर्सी प्यारी या किसान, एक चीज चांट लीजिए, उससे साड़े साथ आठ मेंने के अंदर, ये फैंसला नहीं कर पाया कि मुझे कुर्सी चाहिए या किसान, उसको किसान आज कीड़े मकोडे मक्ही से फालतों कुछ दिखाई नहीं देता, उसको कुर्सी प्यारी है, कुर्सी के चिपका वह बैठा है, कहें जब कहता है बोट लेने का समया आता है, मैं देविलाल का वारिस हूं, देवि ये किसी भी सविधान में ऐसा नहीं लिख्या, कहीं भी कोई व्यक्ति चुनाव लड़नी सकता, आगिया लड़ेगा, ये जो हमारे हर्याना परदेश का दुसरी बार मुख्यमंत्री बने है, मनोरलाल खटर, इस विधान सवा चुनाव से पहले, उन्होंने कहीं भी पूरे देश के अंदर पंचैत के मेंबर तका तुनाव नहीं लड़ा था, वो पेरा सूट से उतारा गया था, वो व्यक्ति जब मुख्यमंत्री बन सकता है, ये तो कमेरा वरग है, ये चुनाव लड़ेगा, ना लड़ेगा वो भविश्य की बात है, लेकिन किसी भी व्यक्ति व और क्या अपील करेंगे मोदी सरकार से? वो मुख्या मंतरी की कुर्शी पर बैठे रहने के लिए चिंतित है जो डिप्टी सीम है आपने भी जिकर किया था उनको भी चिंता है कि हरियाना के अंदर किस मूँ से हम बोट मांगने के लिए जाएंगे इस किसान वरक का मेरे वरक ने मजदूर साथियों ने इसको सत्ता मे में पहुंचाने का काम किया था और ये जब बोट लेने का समय था उसमें कहता था कि मुझे बोट दीजिए मैं बीजेपी को जमना पार कर दूँगा और आप सब लोग इस बात से वाकिफ हैं कि वाज बीजेपी की गोदी में बैठा हुआ है उनी का सारे से सरकार चल रही ह अगर उसके अंदर लेस मातर भी किसानी कांस है तो स्थीपा दे मोदी खटर सरकार दो एक दिन की मेहमान है आज ही चली जाएगी और जो हमारे साथ लगते हुए उत्तर परदेश की बात करें तो वहां पर भी योगी और मोदी के बीच का जो आज को आप तालमेल देख रह कि बीजेपी के अंदर बागदोड मत रही है कि किसको मुख्यमंत्री कुर्शीव पर बठाया जाए जाती समीकरम बठाया जा रहे हैं वो अलग अलग तरह से यह देख रहे हैं कि आज यूत्तर परदेश के अंदर लोग सभा की 80 सीटे हैं अगर आज 6 महिने के अंदर इस परदेश के मुख्यमंत्री को चेंज करके किसी तरह से भी साख बचाई जा सके तो हमने इसको बदल दिया वो अपने आप में यह चाता है कि किसी भी तरह से हम गाउं में घुचने के लिए त्यार हो जाएं लेकिन मुझे आसा और उमीद है कि पूरे उत्तर परदेश के अ में घुचने नहीं देगा पूरी तरह से परतीबंद आज भी लगाया हुआ है और इसी तरह से रहे तो यह कहीं भी बीजेपी का आप लोग हालात देख रहे हैं अभी पूरे देश के ग्यारा परदेशों के मुख्यमंत्री पस्चिम बंगाल के अंदर जोंक रखे थे धे पूरी के अंदर की सरकार ने गोड़े टेक रखे थे फिर भी इसके हमारे किसान आंदोलन की वज़े से पूरे देश के अंदर जो लहर चली है उसकी वज़े से वहां बीजेपी को करारी हार मिली है उत्तर परदेश के अंदर भी आप पंचैत का चुनाव है वो बिलकुल ग्राउंड सतर का चुनाव होता है वहां से भी बीजेपी को साड़े तीन सो में से लग साड़े तीन हजार में से ससो के लगबागी पंचैत के चुनाव जीत पाई यह बड़ी मुश्किल से आने वाले समय इनके लिए बड़ा मुश्किल होगा है वीडियो आपने देख ल के लिए टिकरी बोर्डर से अपने राश्ट्रों ने दिमान की जानकारी के लिए ग्राउंड मीडिया चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें